दोस्तों प्रित्वी का एक सबसे बड़ा मियाम अब जिसे हम अक्सर भूल जाते हैं कि जिस किसी भी चीज की शरुवात हुए है उसका कभी ने कभी तो अंत हो नहीं है फिर चाहे हमें अंसान हो जानबर हो या फिर हमें अपने अंदर समेटी हुए प्रित्वे हो हर एक लिए आता है कि आखिर हमारी प्रित्वी का अंत कभ होगा आज से लाखों करोडों साल पहले बनके तयार हुए ये प्रित्वी कभ जाकर अपनी अंतिन सांस लेगे और क्या ऐसा जल्दी ही होने वाला है और अगर होगा तो कैसा होगा आज किस वीडियो में इन सभी साल काई डाइनसार राज किया करते थे कुछ जमीन पर चलते थे तो कुछ आस्मान में उड़ते थे लेकिन आज वो सभी पूरी तरह से विलूप्त हो चुके हैं क्योंकि प्रित्वी ने इतना भयानक विनाश देखा कि वो डाइनसार उसे जेल नहीं पाए जिसके लाखों जरूर होगा जब प्रित्वी पर किसे बे इनसान का नामनिशन नहीं बचेगा शलें की कई सारी सभथाओं में प्रित्वी पर प्रलाय या फिर कहले जिए कि विनाश के भविश्यवाणिया की गए हैं अब जैसे कि अगर हम माया सभथा की बात करें तो इस सभथा के हسाब से प्रित्वी को आज से दस साल पहले ही खत्म हो जाना चाहिए जिया माया सभिता ने अपनी भविश्यवानी में प्रित्वी का अंतिम दिन 21 देसंबर 2012 बताया था अपको बता दें कि माया सभिता नौर्थ अमेरिका की बहुत ही प्राचीन सभिता थे जिसके शुरुआद 1500 इसापोर मानी जाते हैं माया सभिता अपने वक्त पर खगोल विग्यान के मामले में बहुत ही उन्ना थे यहां तक कि अंतरेक्ष के बारे में की गई उनकी कई सारी भविश्यवानिया बिल्कुल सच-थाबित हुई माया सभिता द्वारा बनाए गए कैलेंडर में 21 देसंबर 2012 तक की तारीख बताई गए थे उसके बाद की तीथी का वर्णन उनके कैलेंडर में नहीं है माया कैलेंडर के अनुसार 2012 के बाद प्रित्वी का अंत होना था और ये चीज इतनी ज्यादा प्राचलेत हुई थे कि इस पर हॉलिवड में फिल्म भी बना दे गए जिसने बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छा प्रदर्शन किया और फिल्म को देखने के बाद लोग इतना ज्यादा डर गए थे कि वो अपनी अंते मिच्छा पूरी करनी की जदो जहर में लग गए थे और कोई सोच रहा था कि अगर 2012 में दुनिया खत्म हो जाएगी तो क्या होगा जिसके चक्कर में फिल्म तो चल गए पर 2012 में कोई भी प्रला या फिर विनाश नहीं हुआ और आज हम 2022 में कदम रख चुके हैं अब तो बल्कि ये साल भी खत्म होने वाला है और खगुल विग्ञान में महारत हासल करने वाले माया सभेता के भविश्यवानी यहाँ पर पूरी तरह से फेल हो गए पर दोस्तों माया सभेता के ही भविश्यवानी के वल गलत नहीं हुए है बुलकि प्रित्वी के विनाश को लेकर कई सारे भविश्यवानियों ने गच्चा खाया है अब जैसे कि आप ताइवान के धार्मिक गुरू मिंग चेन को ही ले लीजे जिन्होंने ये कहा था कि 25 मार्च 1988 को प्रित्वी का विनाश हो जाएगा असल में मिंग चिन ने इसाई और बौध धर्म को आधर बना कर ये भविश्यवानी के थे कि 25 मार्च 1988 को इश्वर धर्ती पे आएंगे और क्योंकि इंसानों की वज़े से प्रित्वी पर पाप बहुत अधिक बढ़ गया होगा इसलिए इश्वर पूरी मानव जाती को सजा देंगे और प्रित्वी पर मौझूद सभी मनोशे मारे जाएंगे साल 1988 में ये बात इतनी ज्यादा पर चले थे कि महीनों तक ऐसी खबर को कई सारे अख़वार वाले लगातार चापते रहे हैं लोग इसे लेकर काफे ज्यादा डर भी रहे थे क्योंकि अगर मिंग चेन के बात सच हो जाते तो पूरी दुनिया की काया ही पलड़ जाते उपर से इनके फालोवस भी बहुत बड़ी संख्या में थे इसलिए सभी ने इनकी भवेश्यवानी को सच मान लिया और अपने जीवन के बचे-खुचे काम करने में जट गया है हलें कि जैसे जैसे 25 मार्च की तारीक नजदीक आई लोगोंने अपने घरों से निकलना ही छोड़ दिया यहां तो कि कुछ लोग इतना ज्यादा ढर गया थे कि उन्होंने अपनी नौकरे तक से इस्तीफा दे दिया ताकि अपने जिंदगी के आखरे दिन वो अपने परिवार वालों के साथ बेता सके है लेकिन दोस्तों अकेवल 25 मार्च का दिन बेता बलकि 26 मार्च के सुबह भी आए और अब तो इस बात को 30 साल से भी ज्यादा वक्त हो गया है जहां किसी बेश्वर का नामों निशान नहीं दिख रहा है जो प्रिथवे पर बढ़ने वाले पाप का अंत करने के लिए जमीन पर अफ़तार लें इसलिए मिंग चेन की ये भविश्यवानी भी पूरी तरह से गलत साबित होई लेकिन भविश्यवानीों का ये सिलसिला यहीं पर नहीं रुखता क्योंकि अभी हाली की बाद है जब end time prophecy नाम के एक संस्था द्वारा प्रिथवे के विनाश को लेकर भविश्यवानी की गए थे जिसके मताबिक 29 जुलाई सन 2016 को प्रिथवी खत्म हो जाएगे यह उलका पेंड इतना ज्यादा बड़ा होगा कि उसके टकर से प्रिथवे में बहुत बड़ी मात्रा में उश्मा पैदा होगे जो एक बहुत भारी न्यूकलियर बम के समान होगे जिसके वज़े से प्रिथवे पर मौझूद जीवन पूरी तरह से नश्ट हो जाएगा कोई भी जीव जन तो प्रिथवे पर अपना अस्तित्व बनाए रखने में काम्याब नहीं हो पाएगा खास करके हम इंसान तो पूरी तरह से तबाह हो जाएगे पर दोस्तों इतनी भायनक भाविश्यवानी के बावजूद भी आज साल 2016 नकेवल बीच चुका है बल्कि इस बात को 6 साल से ज्यादा का वक्त हो गया है और हर कोई हसी खुशी अपनी जिन्दगी जी रहा है तो दोस्तों ये भाविश्यवानिया तो फेल हो गई क्योंकि आज समय और भी ज्यादा आगे निकल गया है लेकिन अब हम आपको एक ऐसी भाविश्यवानी के बारे में बताने जा रहे है जिसके अनुसार आज से लगफ़क 40 साल बाद प्रत्वे का वेनाश हो जाएगा और ये भाविश्यवानी किसी और ने नहीं बलकि न्यूटन ने के थे जिया फादर ओफ मॉर्डन साइंस न्यूटन के अनुसार ये दुनिया साल 2060 तक पूरी तरह से खत्म हो जाएगे खास बात ये है कि न्यूटन ने ये बात ऐसे ही नहीं कही है बलकि इसके पीछे एक अच्छा खासा फॉर्मूला मौजोद है जिसके जर्गे उन्होंने ये भाविश्यवानी कि थे गति के नियम के तमाम फॉर्मूलों का अविश्कार करने वाले न्यूटन ने 704 में एक नोट लिखा जिसमें ये कहा गया था कि एक समय ऐसा आएगा जब प्रिथवी के घूमने की गति बदल जाएगे जिससे दिन और रात आधे हो जाएगे और साल 2060 के बाद प्रिथवी पर समय बिलकुल खत्म हो जाएगा यानि कि किसे भी सूरत में ये दुनिया 2060 से आगे नहीं बढ़ने वाले है न्यूटन ने ग्राविटी और दूसरे ग्रहों को अपने इस भविश्यवानी का आधार बनाया था अब ये भविश्यवानी कितनी सच हो पाईगी और कितनी नहीं इसका जवाब तो समय ही दे पाएगा क्योंकि आज से करीब 38 साल बाद जब साल 2060 आएगा तब जाकर हम ये पता लगा पाएगे कि न्यूटन ने जिस फॉर्मुले से धर्ती के विनाश के भविश्यवानी के थे उनका वो फॉर्मुला सही था या फिर नहीं क्योंकि अब तक तो न्यूटन ने बहुत से बड़े बड़े फिजिक्स के नियमों से लोगों को रूबरू कराया है और अगर उनकी ये बात सच हो जाते है इसका मतलब ये कि मनुश्यों के पास ज्यादा समय नहीं है अब दोस्तों बात करते हैं नॉस्टर डैमस की भविश्यवानी के बारे में जिन्नोंने ये साफ कहा कि लगभग 3,000 साल बाद यानि कि 5,080 में प्रिथवी पूरी तरह से नश्ट हो जाएगे आपको बताने कि नॉस्टर डैमस को भविश्यवानियों का पिता माना जाता है क्यूंकि इनकी कई सारी भविश्यवानियां बिलकुल सटीक और सही साबित होई है विशेशक्यों के अनुसार नॉस्टरडामस ने प्रलाय के बारे में बहुती सपष्ट रूप से लिखा है जिसमें वो कहते हैं कि मैं देख रहा हूं कि एक बड़ा सा आप का गोला प्रिथवी की तरफ बढ़ रहा है जिसके करण समद्र का सारा पानी प्रिथवी पर फैल जाएगा और यही बजाए कि धर्ती के अधिकान शिला के पूरी तरह से पानी में जलमाग नो जाएंगे या फिर यह भी हो सकता है कि इस भयानक टकर के करण धर्ती अपनी धुरी से ही हट जाए और अंतकाल में समा जाए पर दोस्तों जो भी हो लेकिन इस भविश्यवानी की सच्चाई देखने के लिए साल 5080 तक न तो आप जिंदा होंगे और नहीं हम होंगे तो इसके लिए तो हमें टेंचन लेनी की सरत नहीं है और दोस्तों इन सभी भविश्यवानियों के अलावा महान वाग्यानिक स्टीफन हौकिंग ने भी एदावा किया है कि मानव जाती अधिकतम हजार साल तक ही जीवित रह सकते हैं क्योंकि प्रित्वी आने वाले हजार सालों में समात हो जाएगे उन्होंने ये साफ कह दिया है कि अगर हमें इनसानी सभीता और हमारी अडवान्स टेकनोलोजी को बचाना है तो अभी से ही नए ग्रहों की खुच शुरू कर देनी चाहिए जहां पर हम इनसान अपना अस्तेत्व बचा सकें क्योंकि मनुश्य को हर हाल में हजार साल के अंदर किसी दूसरे ग्रह पर बस्तियां बसानी होंगे वरना हम सब का अंतनिश्यत है क्योंकि हम इनसानों के साथ साथ हमारी टेकनोलोजी हमारी अडवान्स्टमेंट सब कुछ नश्ट हो जाएगा और ये दुबारा फिर कभी हमें मिल पाएगा या नहीं इसका कोई भरोसा नहीं है क्योंकि जिस evolution के process से हम बंदरों से इंसान के रोप में बदले हैं वो process आगे होगा या नहीं ये कहा नहीं जा सकता ऐसे में अगर हमें इंसानी प्रजाती को बचाना है तो दूसरे ग्रहों पर अपना घर बसाना ही पड़ेगा और दूस्तों हम स्टीफन होकिंग के इस बात से पूरी तरह से सैमत हैं क्योंकि भले हिन लोगों के भवेश्यवानिया आने वाले समय में गलत साबित हो जाएं लेकिन ये बात तो तैय है कि कभी ने कभी प्रित्वे का अंत होना ही है और उसके लिए हमें पहले से तयार होना चाहिए वरना सब कुछ थबाह हो जाएगा बाके आप इस बारे में क्या सोचते हैं कॉमेंट में जरूर बताएं और चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न बोलें धन्यवाद